दोस्तो अड़ोगा चले मैं आप सभी का बोदबस स्वागत करता हूँ दोस्तो इस वीडियो के अंदर Android phone की कुछ ऐसे important और खतानाक setting के बारे बताऊंगा जो आपको ये setting अपने Android phone के अंदर हमेशा बंद करके ही रखना चाहिए अगर दोस्तो ये setting आप बंद नहीं करते हैं तो आपका बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है क्योंकि आपके smartphone के अंदर Android phone के अंदर बहुत सारे से privacy होता है जैसी कि आप WhatsApp पे किसी से बाते वेगरा करते है चैटिंग वेगरा Facebook पे password को save करके रखते हैं Google पे हो या आपके mobile के अंदर contact के अंदर contact नमर save किया हुआ bank कर detail call किसको करते हैं तो सारा चीज आपके mobile के अंदर ही रहता है बहुत सारा information आपके mobile के अंदर store करके रखते हैं लेकिन आप ये setting को on करने के बात आपका जितनी भी privacy है वो leak करता रहेगा और किसी और third party के पास जाता रहेगा और आपको पता भी नहीं चलेगा क्योंकि हमारे smartphone के अंदर धेडो सारे से setting होती है कुछ अच्छे भी होती है और कुछ बुड़े भी होती है जो आप लोग को पता नहीं होता है कि भाई कौन सा setting अच्छा होता है कौन सा setting आपको बुड़ा है आपके लिए नुकसान दे है वो सब चीज आप नहीं जानते होंगे लेकिन अगर आप जानना चाहते हैं कि ऐसे कौन सी खतानाक setting है और यह कहां पर मिलेगा और कैसे बंद करना है तो आपको यह वीडियो पूरा देखना होगा मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ तो दोस्तों जानना है तो इस वीडियो को पूरा देखी का बिलकुल ना मिसकरे तो चले मैं आपको बता देता हूँ इस वीडियो के अंदर मैं कर लेता वीडियो स्टार्ट मेरा नामे सितारे और आप देख रहे होगा टोगा YouTube चैनल दोस्तों देख सकते मोबाईल स्किनल पर आज चुका और चले मैं आपको बता देता हूँ कुछ ऐसे खतानाक सेटिंग के बार में जो आपको ये सेटिंग हमेशा अपने फॉन के अंदर बंद कर लेना चाहिए अगर दोस्तों जानना चाहते हैं कि ये setting कहां पर मिलेगा तो सबसे पहले क्या करना होगा इस वीडियो को like करके support कीजगा कम से कम 2000 like कर दीजगा इस वीडियो पर मैं target रखता हूँ उसके बाद दोस्तों channel कर लिजगा subscribe और यहां पर घंटा दबा दीजगा और इस वीडियो को जादर जादर लोगों तक share करें ताकि और भी लोगों को पता चले ये setting के बाद में ताकि वो भी बंद कर पाए तो चले मैं आपको बता देता हूँ कि वो कौन सी setting है तो सबसे पहले क्या करना होगा अपने mobile के setting में आ जाना होगा और अपने mobile के setting में आने के बाद यहाँ पर देख रहे हैं एप and notification इसको किलिक कर लिजे किलिक करने के बाद दोस्तों नीचे जाएंगे और नीचे जाने के बाद यहाँ पर मिल जाएगा एप permission को किलिक कर लिजे क्योंकि हमारे smartphone के अंदर जो होता है राइट फॉन तो एप ही काम करता है और कुछ ऐसे application होते हैं जो आप website से download करते हैं क्योंकि play store से जो भी application रिमूब कर देता है और वह application किसी third party application यानि किसी third party website से आप download करते हैं तो क्या आपको पता है कि वह application के अंदर marvel तो नहीं है वाइडस तो नहीं है आप नहीं जानते हैं लेकिन उस application के अंदर आप बिंदास से इस्टॉल करके आप पर्मेशन दे देते हैं और आपका मोबाल मारवाल से भर जाता है वायरे से भर जाता है और इसे जड़िये से आपका मोबाल जितनी भी प्राइबी सी है वो लिक करता रहता है तो इसलिए आप जो भी अप्लिकेशन इस्टॉल करें तो आप प्लेश्टॉर से ही इस्टॉल करें तभी आप पर्मिशन दे अगर पहेचांस परमिशन दे देते हैं, तो यहां पे साड़ा का साड़ा लिस्ट आजागा, और जो भी आप परमिशन दीए, तो आप इसे कैमरे पे किलिक कर लिजे, कैमरा पे भी आपका नजर रहता है, तो सिंपल आपको क्या करना होगा, इसे बंद कर लिजे, यह सब फेक application है, मैं बंद करके ही रखता हूं जैसे कि यह वाला अप्लिकेशन होता है यतनी भी अप्लिकेशन यह से मैं बंद करके ही रखता हूं यह डू वगड़ा यह सब आप्लिकेशन आपको बंद करके रखता हूं अगर जरूरत है तो अगर जरूरत ने तो बंद कर लिजे तो आप ट् आक्र फॉन जो भी आपका प्रमिशन लेता है सभी आपको बारे-बारी से फिलिक करके आपको यहां पे बंद कर दिना होगा कोछ यहीं स्थ तरह से जैँ आ तो यहीं है सेटिंग आपको बताना था हैा आपके फॉन के अंदर यहीं खतनाघ सेटिंग जो आपको हमेशा बंद करकी रहाखना चाहिए तो दोस्तों बस इस वीडियो में इतना है तक आपको वीडियो चलेगे इस वीडियो को लाइक कीज़ेगा शेर कीज़ेगा और चेल्म को कलेज़ेगा सब्सक्राइब और साथ में घंटी को दबाना बिलकुल नहीं तब तक ल